नमस्कार, Public Asia News में आपका स्वागत है। घटना है बुलंदशहर के ककोड़ थाना क्षेत्र के रानी सलोनी की, जहां जानलेवा साबित हुई दिल्ली पुलिस के दरोगा की शराब पार्टी। शराब के अत्यधिक सेवन से 60 वर्षीय मुकेश की मौत। घटना के बाद आरोपी दरोगा मौके से फरार। सूचना पर पहुंची पुलिस ने पंचायतनामा की कार्रवाई के बाद शव को पोस्टमार्टम के लिए भिजवाया। सुबह दिल्ली मार्ग का शराब लेकर अपने पैतृक गाँव आया था आरोपी दरोगा। मामले की बारीकी से जाँच में जुटी पुलिस।
भैया सुनील कुमार नाम है।
जी, क्या हुआ, क्या घटना हुई थी बताइए।
8:30 बजे हम लोगों ने उनको, जो हरपाल सिंह है जो फरार है, उनकी गाड़ी में देखा और 2:30 बजे हमें सूचना मिली उनके घर पर वो मृत अवस्था में पड़े हुए थे।
हम्म। हम्म।
कुछ पैसे का लेन देन था जो 10 महीने से था, इन्होंने लेके किसी को दिए थे और अब गए तो ठीक ठाक थे, हमने भी सुबह देखा है और हमें सिर्फ मौके पे पहुंचने पे पता चला है कि वो उनके हरपाल सिंह घर पे उनको छोड़ के मृत अवस्था में फरार है, भाग गए।
हम्म। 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 अच्छा, वहाँ क्या क्या दिखाई दिया आपको कमरे में?
वहाँ जिस हालत में पड़े हुए हमने तो सबसे पहले यही देखा था कि पहुँच के वहाँ उनकी जान नहीं थी उनकी बॉडी में, और ये कहा जा रहा है कि दारू दूरू में कुछ मिला के और उनको कर दिया उनके साथ में कुछ ऐसा कि जिससे ये पता चला कि भाई ख़त्म है।
हम्म।
मैडम, एक शराब पार्टी में बताया जा रहा है ज़्यादा शराब के सेवन से किसी की मौत हुई है और ये भी बताया जा रहा है कि जिसकी वो पार्टी थी, जिसके घर पार्टी रखी थी, दिल्ली पुलिस में वो दरोगा है। क्या कुछ तो ये पूरी घटना थी और अभी तक इसका क्या अपडेट है?
आज ककोड़ थाना क्षेत्र के रोनी सलोनी गांव से एक सूचना प्राप्त हुई कि मुकेश नाम के व्यक्ति की मृत्यु हो गई है और वो उसी गांव के हरपाल नाम के व्यक्ति के साथ के घर पे हैं। इस सूचना पे पुलिस मौके पर पहुंची तो गांव वालों द्वारा और मृतक के परिजन द्वारा ये बताया गया कि मुकेश और हरपाल इन दोनों के द्वारा शराब का सेवन किया गया हरपाल के घर पर, जिसमें से हरपाल जो हैं वो बताया गया कि दिल्ली पुलिस में सब इंस्पेक्टर भी हैं और वो आज सुबह ही यहाँ गांव में आए थे और नशे के आदी हैं। मृतक मुकेश को भी नशे का आदी बताया गया। दोनों लोगों ने घर पे ही शराब पी। उसके बाद मुकेश की तबीयत खराब होने पे जो दरोगा हैं और उनकी जो पत्नी थी वो दोनों लोग वहाँ से मौके से चले गए। बाद में गांव वालों और घर वालों को पता चला कि मुकेश जो हैं उन्हीं के घर पे उनकी मृत्यु हो गई है। पुलिस के द्वारा मुकेश के शव को पीएम पंचायतनामा के लिए भेज दिया गया है और परिजनों की तहरीर प्राप्त होते ही इसमें आगे की विधिक कार्रवाई की जाएगी।
तो मैडम, ये जो शराब है ये कहाँ से खरीदी गई थी, अभी तक कोई जानकारी, और कौन सी ब्रांड शराब ये वहाँ से आपने खाली बोतल मिले,
ये जो वहाँ लोगों के द्वारा बताया गया वो रॉयल स्टैग ब्रांड की शराब पी गई थी, अंग्रेज़ी शराब का सेवन किया गया था।
कहाँ से खरीदी गई थी बताया गया कुछ?
ये दिल्ली से ही लेकर आते थे। जो गांव वाले थे उनके द्वारा बताया गया कि इनका दिल्ली से और यहाँ गांव में आना जाना बना रहता था और ये खुद ही वहीं से शराब लेकर आते थे और खुद भी सेवन करते थे और इनके साथ जो लोग उठते बैठते हैं वो लोग भी सेवन करते हैं।
हाँ।
ताज़ा और रोचक खबरों के लिए यूं ही जुड़े रहें हमारे साथ और हाँ, हमें सब्सक्राइब करना ना भूलें। नीचे दिए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें।